Welcome to Defence Spectrum. Friends, आज हम देखेंगे कि जो जी सेवन की मीटिंग अभी हिरोशिमा में हुई है 19 मई से लेके 21 मई तक, तो इसका क्या कॉन्टेक्स्ट है और अब जी सेवन के व्यूज़ का इतना इंपैक्ट क्यों नहीं है और इस मीटिंग में इंडिया को क्यों बुलाया जाता है। फिर हम देखेंगे कि जी सेवन ने इस बार क्या क्या चीज़ को क्या क्या डॉक्यूमेंट इश्यू करे हैं। फिर हम देखेंगे कि अब जी सेवन का एक इंपैक्ट क्यों नहीं रहा। तो इस चीज़ को कंप्लीट करके लास्ट में हम कंक्लूजन देखेंगे। तो 300 वर्ड का एक ऐसे इसके ऊपर इसके ऊपर बहुत ही ईजिली एग्जाम में पूछा जा सकता है क्योंकि बहुत करंट टॉपिक है, चार पाँच दिन पहले ही हुआ है। और हाँ, पूरी उम्मीद है कि इस बार ये क्वेश्चन पक्का आएगा कि किसी ना किसी ग्रुपिंग्स के बारे में। तो हम इसका इसका जो वे फॉरवर्ड है वो किस तरीके से लिखेंगे जी सेवन से लेकर जी ट्वेंटी तक। तो चलो स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और जिन भी बच्चों को अच्छे से लेक्चर्स सारे चाहिए अवेलेबल हैं वो ऐप के ऊपर, आप लोग जाके ऐप इंस्टॉल करिए और लेक्चर्स को बहुत ही अच्छे से तमीज़ से बैठ के वन लाइनर नोट्स बनाओ, जिसको बोलते हैं वन पेज नोट्स, ओपीएन। एक पेज में सारे नोट्स कंप्लीट होने चाहिए। जैसे मैंने आपको Workbook 1 में नक्सलिज्म का टॉपिक पढ़ाया, तो नक्सलिज्म का पूरा टॉपिक मैंने 11 सब हेडिंग में डिवाइड किया, तो वो आपका एक ही पेज में पूरा कंप्लीट होना चाहिए, वो आपको याद करने के लिए बहुत आसान होगा, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। और ये पूरा लेक्चर आप अच्छे से देखो बैठ के, बहुत करंट का टॉपिक है और डाटा और फैक्ट्स और जो कॉन्सेप्ट आपको मैंने समझाया है ऐसा आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, जितना ईजिली आपको कहानी की तरह मैं आपको समझाऊंगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। और हाँ, एक बात और, ये जो CAPF का बैच चल रहा है पेपर 2 का, ये बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव बैच है। ऐसा बैच आपको कहीं भी नहीं मिलेगा, याद रखना इस बात को। कहीं भी घूम कर आ जाओ, एट लास्ट आके आपको यहीं से चीज़ें समझ के एकदम नोट्स बना के काम करना पड़ेगा। देखो, अपनी मेहनत करोगे, खुद के नोट्स बनाओगे, याद रहेंगे, बने बनाए नोट्स ले लोगे। आजकल एक पता है ट्रेंड चल रहा है सी capf को पढ़ने के लिए, क्या वो एक आई ए एस की मैगजीन उठाएंगे, वहाँ से पढ़ा देंगे। क्या है भैया, क्या हो रहा है, ये बच्चों को पढ़ा रहे हो या आई ए एस की वो करवा रहे हो तैयारी? अरे भैया, बच्चों को कॉन्सेप्ट समझाओ, capf की रिक्वायरमेंट जो है वो देखो, जो मैंने पूरा एनालाइज आपको करके समझाया है ना वो देखो, एनालाइज देखो क्या होता है। ये देखो, ये होता है analyse, security issues, international relation, climate change, disaster management, यहाँ से ये टॉपिक्स आ रहे हैं। और ये सारे टॉपिक्स कहाँ से आएंगे? आएंगे करंट से, बट इनका कहीं ना कहीं बेस होगा फ्यूचर में, कहीं ना कहीं बेस होगा पास्ट में। आई ए एस की मैगजीन आपको क्या कराएगी भैया? मैगजीन आएगी आज की एक महीने बाद, एक महीने बाद मैगजीन आएगी। आप तब पढ़ोगे? करंट अफेयर कल का परसों का है, वो एग्जाम में आएगा आपका। आपका जो करंट अफेयर है वो एग्जाम में कहाँ तक आएगा? वो आपका जुलाई तक का आएगा। तो जो लोग आई ए एस की मैगजीन्स पढ़ रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट कोचिंग्स की, तो भैया जून जुलाई का तो अगस्त में निकलेगा ना, वो कहाँ से पढ़ लोगे? तो इसलिए बोल रहा हूँ तसल्ली से बैठो, तमीज से बैठो और पढ़ाई कर लो। ये दूसरी मैगजीन्स के पीछे भागने की कोशिश मत करो, जो पढ़ा रहा हूँ एकदम मजे से बैठ के पढ़ लो, एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर करा रहा हूँ, याद रखना इस बात को, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। और कैसे हो आप सब लोग, कैसे चल रही है आपकी तैयारी? Workbook 1 आपने बहुत अच्छे से कर ली होगी, मुझे पता है, क्योंकि अगर आप अभी से चीज़ों को लेकर चलोगे तो मेरे साथ साथ पढ़ोगे तो चीज़ें बहुत ईजीली और जल्दी कंप्लीट हो जाएंगी। लास्ट में सब अगर आप सब कुछ अगर पाइल अप करोगे तो लास्ट डे चीज़ें कंप्लीट करना इतना आसान नहीं होता। तो इसलिए बोला जाता है कि या तो पहले से इतनी मेहनत कर लो कि लास्ट दिन आपको कुछ ना करना पड़े, नहीं करोगे तब भी लास्ट दिन कुछ नहीं करोगे तब भी चलेगा, ठीक है। तो इसलिए पहले से मेहनत कर लो, क्योंकि लास्ट दिन पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं होती। क्योंकि उस टाइम क्या होता है, अगर आप ज़्यादा अगर उस टाइम पढ़-, पढ़ाई करने की कोशिश करोगे तो आप जो चीज़ें पहले से याद हैं उन सबको ही भूल जाओगे। तो अभी से इतनी मेहनत करके चलो कि मैं जो वर्कबुक आपको करा रहा हूँ उस वर्कबुक को आप उसी दिन कंप्लीट करो और उस दिन कंप्लीट करके उसके एक ही पेज में क्रिस्प नोट्स आपके तैयार होने चाहिए। मैं ऐसा आपको इसलिए बोल रहा हूँ, इसको बोल, बोलते हैं वन Page notes, one page notes, OPN, ठीक है, ओपीएन, आपको ओपीएन पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है, वन पेज नोट्स पे, ठीक है। अगर आपके वन पेज नोट्स बने हुए हैं ना तो ये मानो कि आप सबसे आगे हो रेस में। इवन आपको पता है पूरी हिस्ट्री, पूरी हिस्ट्री बस आपकी मैक्सिमम टू मैक्सिमम तीस पेज में कंप्लीट होनी चाहिए। ये तीस तो मैं बहुत ज़्यादा बता रहा हूँ, लास्ट में तो ये मतलब मैक्सिमम इस तीस को भी आपको एक पेज में ही कन्वर्ट करना है। तो ये एक पेज वो होता है जो आपको फैक्ट्स जो आप भूल रहे हो उनको याद रखना, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको नक्सलिज्म पढ़ाया, तो नक्सलिज्म में जो मैंने आपको ग्यारह ग्यारह टॉपिक्स पढ़ाए हैं तो ग्यारह हेडलाइंस होनी चाहिए और उसमें जो आपको जिस्ट याद है बस जो याद रखना है वही लिखना है। इसको याद रखना ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है पढ़ाई करने के लिए, ठीक है। तो आज जो मैं टॉपिक लेके आया हूँ ये करंट इवेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इस बार इसके बहुत ज़्यादा चांस है आने के, ठीक है। टॉपिक क्या है कि अभी आपको पता होगा कि मोदी जी जापान गए थे, अभी चार पाँच दिन पहले की बात है, तो वहाँ उन्होंने जी सेवन समिट में पार्टिसिपेट किया था। तो ऐसा क्यों हो रहा है कि जो जी सेवन व्यूज़ में जो जी जी सेवन ग्रुपिंग है, पहली बात तो ये है क्या, इन्होंने इंडिया को क्यों बुलाया, बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, ठीक है। तो पहला कॉन्टेक्स्ट ये है कि जो जी सेवन समिट है वो कहाँ पर हुआ, पहले तो हमको यही समझना है। तो जो जी सेवन समिट है, G seven summit took place in Hiroshima, took place in Hiroshima. हमारा मेन टॉपिक इस बार का जो ये रहेगा, इसमें ये रहेगा कि जी सेवन का कोई इम्पैक्ट क्यों नहीं है, जी सेवन जो ग्रुपिंग है ये इसका इम्पैक्ट क्यों नहीं हो रहा, मतलब इसके व्यूज़ को ज़्यादा मान्यता क्यों नहीं दी जा रही, इसको ग्लोबल कंसेंसस क्यों नहीं मिलता, वो हम यहाँ पे जानने की कोशिश करेंगे। मतलब सीधी सीधी सी बात है भैया, जी सेवन की अहमियत क्यों नहीं रह रही, ये हम जानना चाह रहे हैं। एग्जाम में सीधा क्वेश्चन आएगा कि जी सेवन का जो इम्पैक्ट है it is it is declining, आपको बस ये दे देगा इससे और आपको लिखना है तीन सौ वर्ड। तो मैं आपको पहले सारा समझाता हूँ कि इस बार का जी जो जी सेवन समिट जो हुआ वो हिरोशिमा में हुआ। अब हमको पता होना चाहिए कि जी सेवन होता क्या है। <clears throat> तो याद रखना ये वर्ल्ड की जो सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन है उसका ग्रुप है, group of world's most industrialised nation, जिनकी सबसे तकड़ी इकोनॉमी है, मोस्ट इंडस्ट्रियलाइज्ड हैं जो, वो सात कंट्रीज़ को मिला के एक जी सेवन उन्होंने ग्रुपिंग बनाई है। अब जी सेवन में कौन कौन आता है हमें ये भी पता होना चाहिए। तो जी सेवन को याद करने का तरीका देखो बहुत है, बट मैं आपको इस तरीके से पढ़ाऊंगा कि आपको रट्टा मारने की ज़्यादा जरूरत पड़ेगी नहीं। देखो सबसे पहले तो आपको इधर याद होना चाहिए, अमेरिकन कॉन्टिनेंट में कनाडा हो गया, ठीक है, यूएस हो गया, तो ये तो यहाँ यहाँ पर हो गए। अब यूरोप में आ जाओ, यूरोप में यूके हो गया, जर्मनी हो गया, ठीक है, फ्रांस हो गया और इटली हो गया, ठीक है। ये जो टॉपिक है ना, इस टॉपिक का आंसर ही आपको यही मिल जाएगा कि इम्पैक्ट क्यों नहीं रहा, इसके व्यूज़ को ज़्यादा मान्यता क्यों नहीं दी जाती। और यहाँ पे एशिया में जापान हो गया, ठीक है।
एक सेकेंड, ठीक है। तो ये एक हो गया कनाडा, यूएस दो, तीसरा यूके, चौथा जर्मनी, पांचवा फ्रांस, छठा इटली और सातवां जापान। अब इसमें यूरोपियन यूनियन को भी शामिल कर लिया जाता है, प्लस यूरोपियन यूनियन, जो यूरोप की कंट्रीज़ हैं उनके ग्रुप को यूरोपियन यूनियन बोलते हैं, ठीक है। तो वहाँ की कंट्रीज़ भी सारी आ जाती हैं। अब आप लोग को ये आश्चर्य होगा सुन के कि इंडिया को भी कुछ सालों से जी सेवन में बुलाया जा रहा है। बोलोगे सर आश्चर्य क्यों होगा सर, वो तो बुलाना ही चाहिए, क्योंकि इंडिया भी एक इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन बनता जा रहा है। हमारे यहाँ जिस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर बढ़ रहा है, पहले मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर इतना था नहीं, चाइना का ज़्यादा था, बट अब बढ़ रहा है। तो आप लोग बोलोगे कि हाँ सर बुलाना चाहिए, बट आप लोग सोचो कि जी सेवन में तो हमारा नाम ही नहीं है ना, तब भी हमको बुला रहे हैं, मतलब कुछ ना कुछ तो बात है भैया, ठीक है, अपनी कहीं ना कहीं चल रही है, मतलब कुछ ना कुछ बात है। तो बात यह है कि इंडिया को क्यों बुलाया जा रहा है, why India is called in the meeting, क्या रीज़न है। इंडिया के साथ साथ आपको ये भी जानना है कि इस बार ब्राज़ील को भी बुलाया गया, ब्राज़ील, इंडोनेशिया को भी बुलाया गया और वियतनाम को भी बुलाया गया। तो India is called, India called, India को जो बुलाया गया, आप याद रखना कि ओवर द ईयर्स बुलाया जा रहा है इंडिया को, बहुत सालों से इंडिया को बुलाया जा रहा है। इससे क्या समझ, समझ में आता है? इससे ही समझ में आता है कि इंडिया का जो स्टेचर है वो कहीं ना कहीं बढ़ रहा है, increasing position of India, position of India with respect to, with respect to क्या, विद रिस्पेक्ट टू इकोनॉमी, ठीक है, विद रिस्पेक्ट टू इंफ्रास्ट्रक्चर। तो इस चीज़ में इंडिया की जो पोजीशन है वो बढ़ रही है, ठीक है। और आपको पता है कि अभी जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंटशिप जो है वो किसके पास है, जी ट्वेंटी की चेयरमैनशिप या प्रेसिडेंटशिप किसके पास है, किसके पास है, इंडिया के पास है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं जी सेवन वाले लोग जो ये सात लोग हैं, ये ये चाहते हैं कि जो जी ट्वेंटी के जो प्लान्स होंगे और जो जी सेवन के प्लान्स होंगे, उन दोनों प्लान्स को कहीं ना कहीं सिंक्रोनाइज करने की वजह से ये लोग इंडिया को बुलाते हैं। कोई डाउट है यहाँ तक? नहीं है? पक्का? ठीक है। तो इससे हमें समझ में आता है कि हमारी एक पोजीशन, एक स्टेचर जो है हमारा, वो वर्ल्ड प्लेटफॉर्म्स पे बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है कि दूसरी ग्रुपिंग्स हमको बुला रही है। तो अब जी सेवन में इस बार क्या हुआ, जी सेवन में इस बार क्या हुआ, ठीक है, क्या हुआ? पहला पॉइंट ये आपको याद रखना है, इस बार जी सेवन ने एक, एक, अ, हिरोशिमा विजन स्टेटमेंट और न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट को रिलीज़ किया। क्या चीज़, इन्होंने एक डॉक्यूमेंट निकाला। देखो मैं आपको लिख लिख के सब कुछ इसलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ कि कहानी के तरीके से चीज़ें आपको याद हों, तो ऐसे में आपको लिखने में कोई भी दिक्कत ना आए। Hiroshima vision statement on nuclear disarmament, ठीक है, अब आप खुद सोचना कि अब इस मीटिंग में कौन आया हुआ है। इस मीटिंग में आया हुआ है यूएस का प्रेसिडेंट, ठीक है, बाइडन। अब जो यूएस का प्रेसिडेंट भी आया हुआ है, आप ये सोचो कि जिन लोगों ने हिरोशिमा पे दो एटम बम गिराए, हिरोशिमा और नागासाकी में, ठीक है, जापान में, किसने गिराए? यूएस ने। अब उन्हीं का प्रेसिडेंट आया हुआ है और उन्हीं के सामने ये एक स्टेटमेंट रिलीज हुआ जिसका नाम है Hiroshima vision statement on nuclear disarmament. मतलब जो न्यूक्लियर को जो भी ये वेपन्स है उनको डिसआर्मामेंट, आर्मामेंट होता है कि उनको लेके आना, डिसआर्मामेंट मतलब उन सबको ख़त्म कर देना। तो आपको ये भी सुन के हैरानी होगी कि जो जो बाइडन है ये ये सेकंड सिटिंग अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं जो आए हैं हिरोशिमा में, सेकंड सिटिंग अमेरिकन प्रेसिडेंट हैं who have came in the city, came in the city of Hiroshima, ठीक है। अब ये इंपॉर्टेंट इसलिए भी है, ये जो न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट है, क्योंकि जो यूक्रेन का जो प्रेसिडेंट है कौन, व्लादिमीर जेलेंस्की, जेलेंस्की, ये भी इस समिट में आया, आल्सो अराइव्ड। अब रशिया यूक्रेन का वॉर पहले से चल रहा है, तो कहीं ना कहीं एक एक जो संदेश देना चाहते हैं जी सेवन की कंट्रीज कि भैया न्यूक्लियर को अटैक्स को नहीं अप्लाई करा जाए, न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट पे फोकस करा जाए, और यूएस प्रेसिडेंट के सामने ये सब चीज़ें हुई हैं वहाँ पे, ठीक है। तो कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत चीज़ें समझ में आई होगी, ठीक है। और क्या क्या हुआ, सेकंड सेकंड पॉइंट आपको याद रखना है कि जी सेवन ने इस बार स्टेटमेंट दिया है रशिया यूक्रेन के वॉर पे, statement on Russia Ukraine war. अब आप लोग खुद सोचो कि ये सब जी सेवन में ये सारी चीज़ें हुई और क्लाइमेट चेंज के बारे में भी बातें हुई। क्या बातें हुई? इन्होंने कहा कि G seven stressed on the need for a global peak in emission, G seven stressed on the need for a global peak in emissions by 2025, in emissions by 2025। मतलब कि जी सेवन कंट्रीज़ ने ये क्लेम करा है कि जो वो एमिशंस करते हैं ना, ये कार्बन डाइऑक्साइड और ये इस तरीके से जो भी ग्लोबल वार्मिंग गैसेस होती हैं उनको ये पीक अटेन कर चुके हैं और अब ये नहीं करेंगे। जो और जो दूसरी इकोनॉमीज हैं वो 2025 तक जितना मैक्सिमम करेंगे उसके बाद और उस वो लिमिट कभी क्रॉस ना करें। ये इन लोगों ने इस तरीके से बात करी, ठीक है। और भी बहुत सारी बात हुई है यहाँ पे, बट आपको मोटा मोटा ये याद रखना है। बट हमारा मेन टॉपिक क्या है? हमारा मेन टॉपिक है उससे मत भटको।
हमारा मेन टॉपिक क्या है कि इसका कोई इम्पैक्ट क्यों नहीं है। इसकी बात जो इसने कर दी कि न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट करो, इसने कह दिया कि क्लाइमेट चेंज में ये करो, इसलिए रशिया यूक्रेन पे अपने स्टेटमेंट दे रहा है, बट इसकी बात की इतनी वैल्यू क्यों नहीं है, इसका इंपैक्ट क्यों नहीं है? इसका इंपैक्ट इसलिए नहीं है, अगर आपने ध्यान से देखा होगा तो आप खुद सोचो कि एशिया की सिर्फ एक कंट्री है जापान, ना तो इसमें रशिया, ना इसमें इंडिया, ना इसमें चाइना। सोचो ये कंट्रीज हैं ही नहीं, जबकि ये भी बहुत बड़ी इकोनॉमीज हैं अपने आप में, बट ये नहीं है। तो हमारे पास कुछ कॉन्क्रीट पॉइंट्स ऐसे होने चाहिए कि एग्जाम में हम जी सेवन के व्यूज पॉइंट के बारे में लिख पाएँ। क्या व्यू पॉइंट हैं वो? देखो, इसको समझने के लिए हम इसको टोटल पाँच पॉइंट में कंप्लीट करते हैं, ठीक है। पाँच पॉइंट आपको इस चीज़ के लिए याद रखने पड़ेंगे, ठीक है, पाँच पॉइंट। ये डायग्राम्स मैं आपको इसलिए बनवाता हूँ क्योंकि ये चीज़ें सारी आपको याद हो जाएं, ठीक है। सबसे पहले तो आपको याद रखना पड़ेगा कि G seven is not representing the world view, is not representing the world view. क्यों भैया ऐसा क्यों है? इसलिए रिप्रेजेंट नहीं कर रहे। अब मैं जो आपको फैक्ट्स देने वाला हूं ना, ये आपको अपने एग्जाम में लिख के आने हैं, क्योंकि जी सेवन की जितनी सारी कंट्री ना, सातों कंट्री मिला के, they only account for, they only account for less than thirty percent of global GDP. Global GDP मतलब अगर पूरे, पूरी अर्थ का जीडीपी निकाला जाए, हर कंट्रीज का ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मतलब कितनी उन लोगों ने फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस किया, तो जीडीपी अगर आप मोटी-मोटी भाषा में जानो तो ये होता है कि it is the measure of the monetary value of final goods and services produced in a country in a given year, in a मतलब एक गिवन पीरियड ऑफ टाइम में। तो अगर सारी कंट्रीज का जीडीपी निकाला जाए तो ये जो सात कंट्रीज है ना, ये सात जी सेवन जो अपने आप को ये बोलती हैं कि भैया हम तो सबसे ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन है, उसका बस जीडीपी तीस परसेंट है। सोच के देखो, और अपने आप को बता रही है कि हम ही हैं सबसे बड़े। सेकंड चीज़ देखो, इनकी पॉपुलेशन देख लो कितनी है। They only account for, they only account for ten percent of world's population. World's population, world के सिर्फ दस परसेंट लोग यहाँ रह रहे हैं। सोच के देखो नब्बे परसेंट कहाँ है, कहाँ है नब्बे परसेंट, पता है ना, ठीक है। और देख लो, अब आप खुद सोचो, जापान को छोड़ के, अपार्ट फ्रॉम जापान, जापान को छोड़ के its membership, its membership comprises Only of Euro American world view. Euro मतलब यूरोपियन और अमेरिकन वर्ल्ड व्यू। क्या समझ में आया आपको इससे? इससे समझ में आया कि भैया एशिया की तो बस एक कंट्री है जापान, नहीं तो सारे के सारे यूरोप और अमेरिका की भरी पड़ी हैं। एशिया में भैया इनको एक ही दिखे इंडस्ट्रियलाइज्ड। अब आप बोलोगे सर कि रशिया का क्या रहा? भाई रशिया पहले था इसमें, ठीक है, पहले इसमें रशिया था, but G seven contracted after, G seven छोटा हो गया after, after expelled, after expelled Russia. क्यों? Over its annexation of, over its annexation of area of Georgia in 2008 and then Crimea, Crimea in 2014। पहले 2008 पे जॉर्जिया पे कब्जा कर लिया रशिया ने और फिर 2014 में क्रीमिया पे कर लिया। तो इसके बाद इसे भैया इससे निकाल दिया गया। और क्या पॉइंट है कि ये वर्ल्ड व्यू क्यों रिप्रेजेंट नहीं कर रहा, इसकी इतनी बात क्यों नहीं मानी जाएगी वर्ल्ड में? क्योंकि ये एक ऐसा इकोनॉमिक ग्रुप है, it is an economic group, it is an economic group which does not, which does not include China. ना तो चाइना है और ना ही इसमें इंडिया है, जो कि दोनों की दोनों कैसी हैं, वर्ल्ड्स लार्जेस्ट इकोनॉमीज हैं। वर्ल्ड्स लार्जेस्ट इकोनॉमीज नहीं है भैया इसमें। बुलाने से क्या मतलब है, तुम गेस्ट की तरह बुला रहे हो, तुम अपने तुम भैया हमको रखो साथ में, हम तुमको बताएंगे कैसे करना है काम जी सेवन में, तुम हमको रखते ही नहीं हो, हमको गेस्ट की तरह बुला लिया बस। फास्टेस्ट ग्रोइंग जीडीपी है हम, मगर उन्हें समझ में नहीं आ रहा। अरे हम तो भैया बिगेस्ट ग्लोबल एनर्जी प्रोवाइडर हैं, बिगेस्ट ग्लोबल एनर्जी प्रोवाइडर। अगर चाइना और इंडिया को मिला लिया जाए तो both are the biggest global energy provider, मगर वो इसमें है ही नहीं। तो जी सेवन काहे का बन गया भैया ये इंडस्ट्रियलाइज्ड नेशन का ग्रुप, हमको तो लिया नहीं इसने, हम है नहीं इसमें, तो इसलिए तो इसका इम्पैक्ट नहीं होगा। याद रखना जो बातें समझाई हैं एग्जाम में लिख कर आनी है। पहला क्या लिखना है कि भैया थर्टी परसेंट से भी कम जीडीपी है इसका, ग्लोबल जीडीपी, पॉपुलेशन दस परसेंट है, Euro American world view represent करता है बस, रशिया इसमें है नहीं, इसमें ना इंडिया है और ना चाइना है। ये आपको पॉइंट्स। और जब इस तरीके से लिख के आओगे ना, तुमको क्या लगता है नंबर देगा नहीं? अरे जी सेवन आ गया, तुम इस पॉइंट को लिख के आ जाओ, जी सेवन से कुछ भी आ जाए ये लिख के आ जाना बस। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू है जो आपको किताबों में मिलेगा नहीं, आपको समझ में नहीं आएगा ये चीज़ें पढ़नी कैसे है। आप बस जी सेवन की कंट्रीज याद करके आओगे, जी सेवन दिखते लिख के आना कि जी सेवन का क्रिटिसिज्म क्या होना चाहिए, ये होना चाहिए, ये समझना है आप लोगों को। बट ये समझोगे कैसे? ये समझोगे जब जब आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, ठीक है। धीरे धीरे हो जाएंगे, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है। मैं पढ़ा रहा हूँ ना, पढ़ो, मस्ती से पढ़ो, एकदम झकास एकदम, ठीक है, टेंशन मतलब किसी चीज़ की भी, ठीक है। और कोई डाउट हो तो आप मेरे को इस नंबर पर मैसेज कर सकते हो, ठीक है।
चलो नेक्स्ट, कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन बहुत इंपॉर्टेंट होता है। ऐसा लगना चाहिए कि चलो भैया जी सेवन नहीं है तो अब क्या। So now spotlight, now spotlight shifts to G twenty summit. अब सबकी निगाहें जी ट्वेंटी समिट में है, that will be held later this year in Delhi, this year in Delhi, जो कि दिल्ली में होने वाला है, ठीक है। एंड इट इज होप्ड, याद रखना क्या बोल रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। It is hoped that, it is hoped that G twenty will work, G twenty will work towards a more, towards a more inclusive outlook, inclusive outlook and help in building a more comprehensive, more comprehensive global outlook, global consensus, global consensus on some of the bigger, some of the bigger challenges the world faces today. ठीक है, ऐसे ऐसे कंप्लीट करना होता है चीज़ों को कि भैया जी सेवन तो काम नहीं कर रहा, बट देखो ऐसे में आपको जी ट्वेंटी के बारे में पूछा भी नहीं है, बट आपने क्या, आपने उसको अपने आप ऐड कर दिया कि जी सेवन तो चलो ठीक है, but G twenty will work toward a more inclusive outlook and help in building a more comprehensive global consensus on some of the bigger challenges of the world face today. और इसकी प्रेसिडेंटशिप किसके पास है? हमारे पास है। इस तरीके से आपको चीज़ों को जो है थोड़ा सा, थोड़ा सा दिमाग लगाना है बस, और कुछ भी नहीं है। बहुत आसान है यार ये सब। ऐसे लिखना ना बहत का खेल है, आर्गूमेंट लिखना, रिपोर्ट राइटिंग, एक बार आपकी चीज़ें बस कॉन्सेप्ट क्लियर हो। मैं चाहता हूँ कि चीज़ें आप समझ जाओ पहले, ठीक है, फिर और सारी चीज़ें बहुत ही आसान हो जाएंगी, ठीक है। कोई डाउट नहीं है ना? और कोई भी डाउट हो तो आप लोग मैसेज कर सकते हो इस नंबर पर, ठीक है। ये मेरा ही नंबर है, सौरव नागर, eight nine five four nine double seven zero nine zero, ठीक है। चलो, थैंक यू फ्रेंड्स, जय हिंद।